हेलो फ्रेंड्स यह मेरे पास एक यह प्लाज्मा आया है सैमसंग का 43 इच का मॉडल नंबर है पी एस 43E400U1R अब यह मॉडल में यह था कि मैं यह फिस पांच या 10 सेकंड चलने के बाद यह रेड इंडीकेटर में चला जाता था यह प्रॉब्लम वेसे मैंने सौल कर दिया है लेकिन आपको इसलिए बता रहूं कि क्या क्या आप चेक कर सकते हो कर सकते हो जैसे समझे लोग यह प्लाजमा है यह मोडल में यह इसका जैड़ बॉर इसका पावर सप्लाइ है मैंने यहां पर आप ध्यान से दीखे तो यह पी एस ओन का जो जंपर है वहां उसको ग्राउंड कर दिया यूगि यह पावर सप्लाइ का प्रोब्लम है या मदर बॉर का चेक करने के लिए पीए सोन को अगर आप ग्राउंड करते हो तो सारे वॉल्टेज ओन रहेंगे तो मैंने यह किया और उसके बाद यहां पर एक नंबर और दो नंबर की पीन को सौट किया टेस्ट पेटन में सबसे पहले चला के देख लिया कि यह पीस बंद नहीं हो रहा था मतलब हमारा यह पावर सप्लाई यह जैड बॉड और यह वाई बॉड और बफर सब ओके हैं कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है हमा प्रिया से देखिये यह एक रीशेट ऐसी है यह वाली हो यह मैंने निकाल के देखि पंड इससे भी कुछ फरक नहीं पड़ा और अBOद फिर यहां पर एक रीशेट ऐसी आती है कि यहां पर है कि तो मैंने यहां से उठाई यह देख़ी मैंने उठाई है यह रिशेट आई सी में ने उठा के निकाल दी तो यह पीस अब चालू हो गया है कोई प्रॉब्लम नहीं कोई इस्यू नहीं है इसके अंदर तो फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा होता है हमें बतर बोड का प्रॉब्लम आता है और यह बीटियल में अपने एकाउंट में डाल दूँगा तो आपको कभी भी ये model का plasma आता है repairing में तो आप judgment ले सकते हैं कि इसमें क्या problem है Motherboard में सारे voltage आप okay है के नहीं ये check करने के लिए आप PS on को ground कर दीजिए तो आपके सारे voltage आजाएंगे तो अगर कोई IC या regulating IC खराब है तो आपको मालूम पढ़ जाएगा कोई हीट हो रही है कोई चीज वो भी मालूम पढ़ जाएगा अगर हीट हो ये तो उसको निकाल के डाल सकते हैं और उसके बाद भी अगर ये नहीं हो रहा है तो आप ये reset IC यहां पे और एक ये वाली दोनों IC निकाल के बारी बारी से चेक कर सकते हैं कभी ऐसा भी हो सकता है कि दोनों IC reset की खराब भी हो एक बार ऐसा भी करना पड़े कि आपको दोनों उठा के देखना पड़े ओके फ्रेंड थैंक्यू वेरी मच्ट पर वाचिंग